नमस्कार। एक बहुत जरूरी प्रश्न है, क्या करें जब यात्रा के लिए जाते समय बिल्ली रास्ता काट जाए? क्या वापस लौट जाएं या यात्रा के लिए आगे बढ़ें? अक्सर बहुत बार हमारे साथ ऐसा होता है, कुछ लोग आगे नहीं बढ़ते, वही इंतजार करते रहते हैं कि पहले कोई दूसरा उस रास्ते से चला जाए। कुछ वापस लौट आते हैं और कुछ आगे बढ़ जाते हैं। shakun shastra क्या कहता है इस बारे में, आइए जानते हैं। यदि आपकी यात्रा के समय कोई बिल्ली रो रही है तो आप यह जान लें कि यह यात्रा में दुर्घटना होने का संकेत है। यदि बिल्लियां लड़ती हुई दिखाई देती हैं तो यह धन हानि का संकेत है। यदि बिल्ली छींकती है तो यात्रा की अवधि में आपका स्वास्थ्य खराब हो जाएगा और यात्रा निष्फल रहेगी। यह इस बात का संकेत है। बिल्ली रास्ता काटती है तो अक्सर यात्रा निष्फल होती है। ऐसे में आप बिल्ली की दिशा सावधानीपूर्वक नोट करें। यदि बिल्ली अचानक दाईं ओर से बाईं ओर जाती है तो यह शुभ संकेत है, परंतु यदि बिल्ली बाईं ओर से दाईं ओर आकर रास्ता काटती है तो यह बहुत ही अशुभ संकेत है। यदि बिल्ली आपको दिखाई देती है तो उसके मुंह में रोटी है तो आपको आजीविका मिलने व आर्थिक लाभ होने के संकेत हैं। बिल्ली दूध या दही पीकर सामने आती है तो आपको यात्रा में सफलता मिलेगी। बिल्ली चूहे को मुंह में लेकर सामने आती है तो अशुभ है और कष्ट मिलने के संकेत हैं। बिल्ली रोती हुई रास्ता काटती है या लगातार रो रही होती है तो भयानक दुर्घटना और मृत्यु तुल्य कष्ट मिलने के संकेत होते हैं। आप इन संकेतों को ठीक से समझकर अपनी यात्रा को आगे बढ़ाएं या उसे रोक दें, यह आपकी इच्छा पर निर्भर है। बिल्ली तो पशु की श्रेणी में है, उसे पता नहीं है कि उसे आपका रास्ता काटना है या नहीं। यह सब प्राकृतिक तरीके से होता है, इसलिए बिल्ली के पीछे न दौड़ें, केवल अपनी फिक्र करें। मेरे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें ताकि आपको इसी तरह की और जानकारी लगातार मिलती रहे। बहुत बहुत धन्यवाद।